Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग consumer price index को Family Budget Method से सॉल्व करेंगे। इससे पहले पार्ट में ही मैंने सेम क्वेश्चन कराया है गाइस एग्रीगेट expenditure method से, राइट। अब एक एग्रीगेट expenditure method हमें बहुत आसान लगा था, हम समझ चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम Family Budget Method को पकड़ेंगे जिसमें हम ये देखेंगे कि हमारे कितने खर्चे बढ़ जाते हैं जब महंगाई आती है। तो गाइज ये फॉर्मूला बहुत सिंपल सा है, summation R W divided by W. W बोले तो वेट होता है, ठीक है। सो वो वेट किसे कहते हैं? पी जीरो क्यू जीरो को वेट कहा जाता है, यानी कि प्राइस ऑफ बेस ईयर और क्वांटिटी ऑफ बेस ईयर को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो उसे पी जीरो क्यू जीरो कहा जाता है। यानी कि पिछले साल प्राइस से सौ रुपये और मैं पंद्रह यूनिट खरीदती थी, तो price P zero quantity Q zero, तो मेरे खर्च होते थे पंद्रह सौ रुपये। तो हम इसे वेट कहते हैं पी जीरो क्यू जीरो, और इस बार कितना चेंज आ गया उसे हम रिलेटिव चेंज कहते हैं। तो देखो वो कैसे निकलते हैं relative change, P one upon में P zero into hundred, P one upon में पी जीरो इंटू हंड्रेड, यानी कि रिलेटिव चेंज कितना आया। तो यहाँ पर हम पी वन अपॉन में पी जीरो इंटू हंड्रेड निकालेंगे, जो कि होता है हमारा आर, ठीक है। वेट हम किसे बोलेंगे? पी जीरो क्यू जीरो को। तो ऑलरेडी हमने वेट निकाल रखा है पी जीरो क्यू जीरो। अब हमें आर निकालना है और उसके बाद आर को डब्ल्यू से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि हमारे वेट से मल्टीप्लाई करना है ताकि हम रिलेटिव चेंज देख सकें। तो सबसे पहले आर निकालते हैं। अगेन कैलकुलेशंस काफ़ी है गाइज इसमें, सो आपको ध्यान से करना है कैलकुलेट। ये जो लिखा हुआ है गाइस आपको पता है जब हमने एग्रीगेट expenditure method सॉल्व किया था तो हमारा आंसर 130.7 आया था। अब फैमिली बजट को पकड़ते हैं, फॉर्मूला सिंपल सा याद कर लो, summation R W divided by weight. Weight बोले तो क्या होता है? P zero Q zero, right. P zero Q zero निकाल देना। पी जीरो आपको पता है price of base year, Q zero बोले तो क्वांटिटी ऑफ बेस ईयर निकल जाएगा। अब रिलेटिव निकालते हैं, रिलेटिव चेंजेस कितने आए, तो पी वन अपॉन में पी जीरो इंटू हंड्रेड करते हैं, तो thirty divided by twenty four into hundred calculation रहने वाली है। सो कैलकुलेशन के लिए तैयार रहिए। एट से गया, अब टू फाइव ज़ा टू फोर ज़ा, ठीक है, यह आ गया, तो ये आएगा गाइज आपका वन ट्वेंटी फाइव। उसके बाद है twenty divided by sixteen into hundred, four five ज़ा ट्वेंटी, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, देन ट्वेंटी, ये भी आया वन ट्वेंटी फाइव। इसके बाद है हमारा eighteen divided by twelve multiply by hundred, ये किससे जाएगा? थ्री के टेबल से, थ्री सिक्स ज़ा थ्री फोर ज़ा, देन ये ट्वेंटी फाइव, ये आ गया वन फिफ्टी। उसके बाद है हमारा सिक्स पॉइंट टू फाइव को डिवाइड करना है हमें फाइव से, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड तो अगर ये पॉइंट हटाऊँगी तो ये हंड्रेड से हंड्रेड कट गया। देन ये अगेन वन ट्वेंटी फाइव आ गया। फिर उसके बाद फाइव को डिवाइड करना है फोर से मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड ये भी वन ट्वेंटी फाइव आ गया। ठीक है फाइव और फोर वाला हो गया। थोड़ी सी ऊपर लिखना है वरना गलती ना हो जाए। फिर 1.5 को गाइस हम लोगों को मल्टी डिवाइड करना है वन से मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड तो अगर आप ये पॉइंट हटाओगे तो नीचे टेन ये आएगा हमारा 150 सो कैलकुलेशन अगेन थोड़ा सा हम लोगों को तेजी में करनी पड़ेगी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। 2.5 को 2 से डिवाइड करना है और मल्टीप्लाई बाय 100 पॉइंट हटा यहाँ से। देन 25 पंजे 125 उसके बाद 25 को डिवाइड करना है 20 से मल्टीप्लाई बाय 100 देन 125 तो काफ़ी अच्छी सीधी सी कैलकुलेशन थी, ज़्यादा मुश्किल नहीं थी। ये हमारा आर निकल गया। अब हमें क्या करना है guys W multiply by R करना है। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट रहने वाला है क्योंकि डिजिट्स थ्री थ्री डिजिट्स में दे रखी है, ठीक है। अब 125 को हमें मल्टीप्लाई करना है 120 से, तो मैं तो डायरेक्ट कर लो करूँगी, ठीक है। बारह पंजे ये आ गया गाइस हमारा पंद्रह हज़ार, ठीक है। थोड़ी सी जल्दी कैलकुलेशन करेंगे, आप भी साथ के साथ कैलकुलेशन करो, ये नहीं कि वीडियो छोड़ के आगे बढ़ जाओगे। हाँ ठीक है, वीडियो स्किप करके आगे कर लेना, बट आप मेरी कैलकुलेशन कैसे चेक करोगे मैंने सही किया या गलत। तो एक बार मेरी कैलकुलेशन आप लोगों को चेक करनी है कि मैंने सही किया है गलत, तो आप मेरे साथ मल्टीप्लाई ज़रूर करना, और अगर मेरी कोई गलती होती है तो मुझे बताना। ये आ गया हमारा दो हज़ार। इसके बाद one fifty multiply by twenty four, ये थोड़ा सा वो हो जाएगा मेरे लिए, थर्टी सिक्स हंड्रेड, ठीक है। फिर उसके बाद है हमारा वन ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाय, ये तो हमें पता है one twenty five multiply by two कितना होता है, टू फिफ्टी, तो टू फिफ्टी और एक ज़ीरो लग गया, ढाई हज़ार, ये भी ढाई हज़ार होगा हमारा, और ये हमारा छः हज़ार होगा, ये हमारा अगेन ढाई हज़ार और ढाई हज़ार। एक बार गिन लेते हैं हमने सही किया ना, A B C D E F G H, A B C D E F G H, ठीक है। अब गाइस प्लस करना है, चलो प्लस करते हैं फटाफट। अब देखो जो पच्चीस पच्चीस वाला टर्म है ना, एक दो तीन चार, तो पच्चीस मल्टीप्लाई बाय चार यह हमारा दस हज़ार बन जाएगा। ऊपर ऑलरेडी हमें पंद्रह हज़ार गिवन था, ठीक है। अब छः और दो आठ, आठ और तीन ग्यारह हज़ार छः सौ, ठीक है। तो ये सिक्स हंड्रेड, ये सिक्स, ये आ गया हमारा छत्तीस हज़ार छः सौ, यहाँ की टोटलिंग आ गई। तो हमारा W R summation R W कितना आया गाइस, छत्तीस हज़ार छः सौ, और हमें इसे समेशन डब्ल्यू से डिवाइड करना है जो कि है दो सौ अस्सी।
ठीक है, तो छत्तीस हज़ार, अब हमें इसे डिवाइड करना है नॉर्मली, तो ट्वेंटी एट वन ज़ा ट्वेंटी एट, सेम वही वाली कैलकुलेशन हमारी आ गई जो हमने प्रीवियस मेथड में सीखी थी। ठीक है, ट्वेंटी एट वन ज़ा ट्वेंटी एट बचा आठ, ठीक है, अगेन ये थ्री पर जाएगा क्योंकि ट्वेंटी एट थ्री ज़ा कितना था, नाइन्टी फोर, एटी फोर था। ठीक है, तो थ्री पर गया एटी फोर, टू ये नहीं जा सकता, ज़ीरो लगाया, पॉइंट लगाया, देन ये ट्वेंटी एट सेवन ज़ा पे जाएगा वन नाइन्टी सिक्स। तो उस मेथड से भी हमारा आंसर वन थर्टी पॉइंट सेवन आ रहा था और इस मेथड से भी हमारा आंसर वन थर्टी पॉइंट सेवन आ रहा है। सो ये है Family Budget Method जो कि बहुत आसान है। अगेन कैलकुलेशन गाइज है, इस चैप्टर में कैलकुलेशन है, चाहे वो आपके फिशर मेथड ले लो, पाशे ले लो, कोई सा भी मेथड ले लो, कैलकुलेशन ज़रूर इसकी तगड़ी है। तो आपको बस कैलकुलेशन पर अपनी ध्यान रखना है। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अगेन नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.